नमस्कार विब्दुनिया समाचार में आपका स्वागत है पेश हैं आज की प्रमुक खबरें पाकिफ्तान ने किया संघर्ष बिडाम का उलंगन गोली बारी में दो भरतियों की मौट पाकिफ्तानी रेंजर्ष ने बुधवार को एक बार फिर संघर्ष बिडाम का उलंगन करते हो गोली बारी की जिसमें एक B.S.F. जवान एवं एक महिला की मौत हो गई जबकी छे अन्य घायल हो गए B.S.F. के एक बरिफ्ट अधिकारी ने कहा कि पाक रेंजर्ष ने अखनूर सेक्टर में तराफ्री सीमा के पास सीमा चोकी की सुरक्षा में तहनात B.S.F. के जवानों पर गोलियां चलाइं घायलों में दो के नाम रमेश लाल और उशा देवी है शहीद हमराज की पंदी ने मांगा आतंकबादी अन्वर का सिर धाई वर्ष पूर्व जब्व जब्व की सीमा पर तेरा राजपूतन राइफल्स के लांसना एक हमराज सिंग का सिर काट कर ले जाने वाले आतंकबादी मुहमद अन्वर के सीमा पर गुस्पैट के प्रयास में भारती सेनिकों के हाँ तो मारे जाने की खबर मिलने पर शहीद के मत्रुजिले में इस इस गाउं में आतिश बाजी कर खुशी का इजहार किया दया शहीद हमराज की विद्वा धरमबदी ने उस आतंकी का सिर भारत लाए जाने की मांग सरकार से की है उन्होंने कहा कि जिस प्रकार पाकिस्तानी सेनिकों की सहायता से अन्वर उनके पती का सिर काट कर ले गया था उसी प्रकार उसका भी सिर काट कर भारत लाया जाए मंगोलिया में चीन ने भारती को किया गिरफतार चीन अधिकारियों ने एक आतंकी समोह के साथ रिष्टों के संदेह के आधार पर उत्तरी भीतरी मंगोलिया के एड्रेस हवाई अड्रे पर जिन वीफ लोगों को गिरफतार किया है उनमें एक भारती भी शामिल है ये लोग धार्मिक रूप से प्रेलित अफरी की चैरिटी गिफ्ट आप दगिवर्स से जुड़े हैं ये जानकारी बुद्वार को बितानी अधिकारियों और चैरिटी समूह ने दी है दफ जुलाई को गिरिफ्टार के गए इन लोगों की गिरिफ्टारी के पीछे के कारण इस पफट नहीं है यूनान को 2018 तक 85 अरब यूरो की जरूट अंतराफ़ि मुद्राकोश ने कहा कि यूनान को रिन राहत के अलावा 2018 तक 85 अरब यूरो के नए रिन की जरूट होगी यूनान को बजट में भारी कटवती और कड़े आर्थिक फदार लागू करने होंगे लेकिन वह यूरो मुद्रा का इफ्तिमाल करता रहेगा अब नहीं होगी चैंपियंस लीग टी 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 चैंपियंस लीग टी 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 की गवर्निंग काउंसिल ने इस प्रतियोगता को तद्काल प्रभाव से बंद करने का फैसला किया है बहर तलब है कि चैंपियंस लीग टी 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 हर बस पूरी दुनिया के 6 घरेलू कलबों के बीच आयोजित होने वाला टूर्णामेंट है चेंपियन्स लीग T20 की गवर्निंग काउंसिल में BCCI, करकेट आफ्टेलिया, करकेट दक्षिन अफरीका शामिल है तीनों ने ये फैफला सर्ब सम्मती से किया है इस फैफले के बाद सितंबर और अक्टूबर में होने वाली चेंपियन्स लीग T20 पर दियो गुतार नहीं होगी यह लीग 2009 में शुरू हुई थी BCCI के सच्छिप अंडराक ठाकुर ने बताया कि ये काफी कठिन फैसला था ये थे अब तक के मुखिसामाचार और जादा जानकारी के लिए लॉग इन कीजिए हमारी वेबसाइट www.webdunia.com नमस्कार